Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ पाँच प्रोडक्ट से makeup कैसे किया जाए। So let's get started. First मैं अप्लाई कर रही हूँ निविया का थर्टी रुपीज़ का मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र को डॉट डॉट करके अपने फेस पर अप्लाई कर रही हूँ। आपको हमेशा आंखों के नीचे मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना चाहिए क्योंकि आंखों के नीचे का एरिया बहुत ही ज़्यादा ड्राई होता है, इसलिए मॉइस्चराइज़र को फेस पर अच्छे से अप्लाई करके उसे हल्के हल्के हाथों से मसाज करना है। और मैं फेस के साथ साथ नेक पर भी मॉइस्चराइज़र लगा रही हूँ। जितने अच्छे से आप मॉइस्चराइज़र को अप्लाई करोगे उतने ही अच्छे से आपका makeup होगा। मॉइस्चराइज़र अच्छे से अप्लाई कर लिया है। उसके बाद मैं लगा रही हूँ मेबलिन का फाउंडेशन। इसका शेड है टू ट्वेंटी। फाउंडेशन लगाने से पहले उसे अच्छे से शेक कर लेना है। उसके बाद आपको हैंड पर लेना है फाउंडेशन इस तरीके से और फिर आपको अप्लाई करना है। इस तरीके से आपको हैंड पर लेना है, फिर आपको डॉट डॉट करके अप्लाई कर लेना है। मैं अच्छे से फाउंडेशन को अपने फेस पर अप्लाई कर रही हूँ। उसके बाद मैं उसे ब्रश से अप्लाई करूँगी, as you can see. Brush से अप्लाई करने के बाद मैं उसे ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर रही हूँ और आप चाहे तो डायरेक्ट ही ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड कर सकते हो। फाउंडेशन को अच्छे से अप्लाई कर लिया है। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ कॉम्पैक्ट पाउडर फिटमी का। इसका शेड है टू ट्वेंटी। कॉम्पैक्ट पाउडर को हमेशा आपको डैप डैप करके ही अप्लाई करना है, आपको रगड़ना बिल्कुल नहीं है, आपको सिर्फ हल्के हल्के हाथों से डैप डैप करना है। कॉम्पैक्ट पाउडर क्यों लगाते हैं? क्योंकि हमारे फेस से जो ऑयल निकलती है उसको कॉम्पैक्ट पाउडर कंट्रोल करता है, इसलिए कॉम्पैक्ट पाउडर का इस्तेमाल किया जाता है। फेस के साथ आपको कॉम्पैक्ट पाउडर और फाउंडेशन नेक पर भी अप्लाई करना चाहिए क्योंकि आपका फेस और नेक अलग ना दिखे, इसलिए। अब मैं लगा रही हूँ आईलाइनर। अगर आपको आईलाइनर लगाना नहीं आता तो आपको सबसे पहले अपनी आईब्रो को स्ट्रेच करना है, उसके बाद आपको आईलाइनर अप्लाई कर लेना है। इसी आईलाइनर को मैं यूज़ करूँगी एज अ मस्कारा। ये है ब्लू हेवन का आईलाइनर। अब मैं अप्लाई कर रही हूँ रोमांटिक ब्यूटी की पिंक कलर की लिपस्टिक। ये है फिफ्टी रुपीज़ की। आप चाहे तो लिपस्टिक को as eye shadow as a blush भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मुझे लुक काफ़ी सिंपल चाहिए, इसलिए मैं सिर्फ लिपस्टिक अप्लाई कर रही हूँ। हाँ, मगर ये बात को याद रखना, अगर आप लिक्विड लिपस्टिक को एज आई शेडो और ब्लश इस्तेमाल कर रहे हो तो आपको जल्दी से उसको ब्लेंड करना है, नहीं तो वो ड्राई हो जाएगी। अगर आपको ये लुक पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। और अगला वीडियो किस टॉपिक पर हो कमेंट करके ज़रूर बताना।